Welcome to INEXT exam. आज है 16 अक्टूबर 2022 और 16 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व छात्र दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आपको पता है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जयंती होती है 15 अक्टूबर को, इसीलिए 15 अक्टूबर को ये विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है। आपको पता है हमारे पूर्व राष्ट्रपति थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इनको पद्म विभूषण मिला था और इनको भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। अब यहाँ पे याद ये रखना है कि पद्म विभूषण कब मिला था और भारत रत्न कब मिला था। तो इनको पद्म विभूषण 1990 में मिला और भारत रत्न इनको उन्नीस सौ सत्तानवे में मिला। अब ये है विश्व छात्र दिवस। तो आपको पता है इंडिया में टीचर्स डे कब मनाया जाता है? 5 सितंबर को। और वर्ल्ड टीचर्स डे कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को। इतना आपको याद रखना है। अभी 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और स्वच्छ भारत दिवस मनाया गया। 3 अक्टूबर को विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया। 4 अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया। 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस और विश्व मुस्कान दिवस मनाया गया। 8 अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस और भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया। 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया गया। 10 अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। 12 अक्टूबर को विश्व गठिया दिवस मनाया गया। 13 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया गया। 14 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय एकचरा दिवस मनाया गया और अब 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस मनाया गया है। अच्छा, 15 अक्टूबर को एक और इम्पोर्टेंट डे मनाया जाता है, वो क्या है?
ग्रामीण महिला अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये भी 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री किसान सम्मान सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहाँ किया जाएगा? तो अभी नई दिल्ली में प्रधानमंत्री किसान सम्मान सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान न्यू दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी इस प्रधानमंत्री किसान सम्मान सम्मेलन 2022 का उद्घाटन करेंगे और इस दौरान प्रत्यक्ष लाभ स्थानांतरण की बारहवीं किस्त भी जारी करेंगे। और अभी वन नेशन वन फर्टिलाइजर के तहत भारत ब्रांड से अब यूरिया बेची जाएगी। पूरे देश में यूरिया का सिर्फ एक ब्रांड रहेगा, भारत ब्रांड। इस भारत ब्रांड के पॉली बैग को भी प्रधानमंत्री अनावृत करेंगे, यानी कि इसको प्रदर्शित करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो की मेजबानी करेगा? तो अभी गोवा नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब गोवा करेगा तो ये है मैप में गोवा। गोवा की कैपिटल है पणजी। गोवा के चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत और गोवा के गवर्नर कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई। गोवा सुने तुरंत माइंड में आना चाहिए Goa liberation day. Goa liberation day कब मनाया जाता है? ये हर साल 19 दिसंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगाल से मुक्त हुआ था। अच्छा, गोवा स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? ये 30 मई को मनाया जाता है। अक्टूबर 2023 में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का मेजबान गोवा होगा। हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला राज्य गोवा बना। साओ जुआओ फेस्टिवल गोवा में मनाया गया। बारहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप गोवा में हुई है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने गोवा में राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का उद्घाटन किया। गोवा के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं जसपाल सिंह। इतना आप गोवा के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो अभी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 जारी किया। ये 121 देशों का इंडेक्स है। इन 121 देशों में इंडिया एक सातवें नंबर पे है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, यानी कि हंगर, भूख के मामले में इंडिया की कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब है। 121 देशों में इंडिया 107वें नंबर पे है और आपको पता है पाकिस्तान निन्यानवे नंबर पे है। इवन जो श्रीलंका है, जिसके यहाँ अभी इतनी कंडीशन खराब रही, वो चौंसठवें नंबर पे है। चौरासीवें नंबर पे बांग्लादेश है, इक्यासीवें नंबर पे नेपाल है, म्यांमार इकहत्तरवें नंबर पे है। लेकिन इंडिया की कंडीशन हंगर के मामले में बहुत ज़्यादा खराब है। 121 देशों में इंडिया की रैंक इस बार 107वीं रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2023 में सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो जनवरी 2023 में सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस इंदौर में आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इंदौर सुन के कुछ याद आया? अभी लगातार छठवीं बार इंदौर भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित हुआ है। अब सबसे स्वच्छ शहर याद आ गया तो सबसे स्वच्छ प्रदेश भी याद आना चाहिए। भारत का सबसे स्वच्छ प्रदेश किसे घोषित किया गया है? मध्य प्रदेश को। और ये जो प्रवासी भारतीय दिवस है, ये हर साल कब मनाया जाता है? ये हर साल 9 जनवरी को मनाया जाता है। 9 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया रिटर्न हुए थे, इसीलिए हर साल 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो इस बार 9 जनवरी 2023 को सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस इंदौर में मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अगस्त माह में देश का औद्योगिक उत्पादन कितने प्रतिशत घट गया है? तो इस बार के अगस्त माह में वैसे तो औद्योगिक उत्पादन बढ़ना चाहिए, लेकिन ये 0.8 परसेंट घट गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में कौन शीर्ष पर रहा? तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में अभी आईआईएससी बेंगलोर टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये टोटल 75 इंस्टीट्यूट की रैंकिंग है, जिसमें से आईआईएससी बेंगलोर टॉप पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस नदी पर भारत के पहले सस्पेंशन ब्रिज को मंजूरी दी? तो अभी केंद्र सरकार ने कृष्णा नदी पर भारत के पहले सस्पेंशन ब्रिज को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कृष्णा नदी, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और बन जाता है, ये नदी किन दो राज्यों को जोड़ती है? कृष्णा नदी ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, इन दो राज्यों को जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवा दक्षिण एशियाई भूविज्ञान सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो अभी पांचवा दक्षिण एशियाई भूविज्ञान सम्मेलन जयपुर में शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 में कौन सा राज्य टॉप पर रहा है? तो पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स ये दो कैटेगरी में जारी किया गया, 18 बड़े राज्य और 10 छोटे राज्य। तो 18 बड़े राज्यों में हरियाणा टॉप पर है और 10 छोटे राज्यों में सिक्किम टॉप पर है। तो ये पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में बड़े राज्यों में हरियाणा टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब हरियाणा टॉप पर है तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अभी दुनिया का सबसे बड़ा सफारी पार्क हरियाणा विकसित करेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने फरीदाबाद में अमृता अस्पताल का उद्घाटन किया। हरियाणा ने chief minister equal education relief assistance and grant योजना शुरू की। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने पुलिस के लिए ए स्मार्ट ए बीट प्रणाली शुरू की है। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने सोनू फोगाट की पुस्तक अष्टांग योग का विमोचन किया और हरियाणा सरकार ने इजराइल के साथ जल सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पार्थ सतपति को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया? तो पार्थ सतपति इनको बोस्निया एंड हर्जेगोविना में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं पार्थ सतपति। ये अभी प्रेजेंट टाइम पे हंगरी में भारत के राजदूत हैं, लेकिन अब इनको बोस्निया एंड हर्जेगोविना में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से शहर ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है? तो अभी हैदराबाद ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में साउथ कोरिया के जेजू में आयोजित international association of horticulture producer world green city award 2022 में ये हैदराबाद ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रॉबी कोल्ट्रन का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो रॉबी कोल्ट्रन ये हैरी पॉटर जो मूवी है, पूरी की पूरी सीरीज है हैरी पॉटर, उसमें एक किरदार थे और ये एक अभिनेता थे। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है।
ये थे रूबियस हैग्रिड की भूमिका निभाने वाले रॉबी कोल्ट्रन। हैरी पॉटर में रूबियस हैग्रिड की भूमिका इन्होंने निभाई थी और अब इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की है? तो अभी नागालैंड के चीफ मिनिस्टर ने सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अब नागालैंड, तो ये है मैप में नागालैंड। नागालैंड की कैपिटल क्या है? कोहिमा। नागालैंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? नेफ्यू रियो। और नागालैंड के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान का उद्घाटन किया है? तो अभी हिमाचल प्रदेश के ऊना में प्रधानमंत्री मोदी ने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। और ऊना में ही प्रधानमंत्री मोदी ने भारत की चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस देश के प्रधानमंत्री अल्बर्ट फाहिमी पाड़के ने इस्तीफा दिया? तो ये चाड के प्रधानमंत्री थे और अभी इन्होंने इस्तीफा दे दिया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में आदर्श स्विका को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया? तो आदर्श स्विका इनको किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.